भारत और कनाडा के रिश्तों में आई दरार, प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो ने लगाया बड़ा आरोप, ट्रोल होने लगे अभिनेता अक्षय कुमार। भारत और कनाडा के संबंधों में तल्खी और बढ़ गई है। कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो ने आरोप लगाया है कि सिख नेता हरदीप सिंह निज्जर की हत्या के पीछे भारत सरकार हो सकती है। भारत सरकार निज्जर की हत्या के आरोपों को खारिज करती रही है। निज्जर की हत्या में भारत की भूमिका की जाँच के मद्देनजर कनाडा ने भारत के शीर्ष राजनयिक को भी निष्कासित कर दिया है। कुछ दिन पहले ही ट्रूडो जी ट्वेंटी सम्मेलन में हिस्सा लेने के लिए भारत आए थे। इस दौरे में ट्रूडो के साथ मुलाकात में पीएम मोदी ने कनाडा में सिख अलगाववादी गतिविधियों और भारतीय राजनयिकों पर होते हमलों का मुद्दा उठाया था। ट्रूडो के मुल्क लौटने के कुछ वक्त बाद ही कनाडाई वाणिज्य मंत्री मैरी एनजी के प्रवक्ता ने शुक्रवार को बताया था कि कनाडा ने भारत से द्विपक्षीय मुक्त व्यापार समझौते पर बातचीत रोक दी है। कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो के इन आरोपों पर सोशल मीडिया पर जनता का क्या रिएक्शन है, आइए बताते हैं। रोशन राय नाम के एक शख्स ने कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो का बयान पोस्ट करते हुए लिखा, कनाडा के प्रधानमंत्री ने संसद में आरोप लगाया कि भारत सरकार खालिस्तानी अलगाववादी की हत्या में शामिल है। भारत में सरकार के साथ मेरे मतभेद हो सकते हैं, लेकिन भारत के हर दुश्मन को इसी तरह बेअसर किया जाना चाहिए। सुमित नायक नाम के एक शख्स ने लिखा, हम इस मुद्दे पर सरकार के साथ है। देश ऐसे अनर्गल आरोपों को कतई बर्दाश्त नहीं करेगा और हम चाहेंगे कि सरकार इस पर कड़क जवाब दे कनाडा को। हमें कनाडा के बॉयकॉट करना चाहिए, जैसे हम पहले के देशों का करते आए हैं। पैरोडी अकाउंट नीमो यादव ने लिखा, आज कनाडा के पीएम जस्टिन ट्रूडो ने भारत की आलोचना की है। ट्रूडो ने दुनिया के सामने भारत की छवि खराब की है। अक्षय कुमार अपने जीवन के अधिकांश समय कनाडाई नागरिक रहे हैं। अब भारत के लिए अपनी देशभक्ति साबित करने और ये दिखाने की बारी अक्षय कुमार की है कि वो किसके पक्ष में है। उन्हें ट्रूडो के बारे में पोस्ट करना चाहिए और उन्हें उनकी जगह दिखानी चाहिए। क्या अक्षय कुमार ऐसा करेंगे? नरगिस बानो नाम के एक यूजर ने सोशल मीडिया पर लिखा, कनाडा के विदेश मंत्री ने कहा, हमने भारत के एक राजनयिक को देश छोड़ने के आदेश दिए हैं। कनाडाई नागरिक की हत्या के पीछे भारतीय एजेंसी का हाथ होने का शक जताते हुए जाँच में सहयोग की मांग करते हैं। वरिष्ठ पत्रकार सुमित अवस्थी लिखते हैं, कनाडा और भारत के रिश्तों में और दरार आती दिखाई दे रही है। आज कनाडा ने भारत के एक उच्च राजनयिक को देश से जाने का आदेश दे दिया है। बगैर सबूत दिखाए कनाडा की विदेश मंत्री मेलानी जॉली ने यह बयान दिया। खुद मंत्री ने इल्जाम लगाया कि भारत एक अधिकारी खालिस्तानी समर्थक हरदीप सिंह निज्जर की हत्या में शामिल थे। पीएम ट्रूडो ने भी ये बयान दिया है। बता दें कि कनाडा में चुनाव जल्द होने हैं और ट्रूडो की पार्टी सिखों के समर्थन के लिए ये कदम उठा रही है। बता दें, भारत के विदेश मंत्रालय ने कनाडा के प्रधानमंत्री के आरोपों को खारिज कर दिया है। भारतीय विदेश मंत्रालय ने कहा, कनाडा के प्रधानमंत्री ने संसद में जो कुछ भी कहा उसे हम खारिज करते हैं। कनाडा के विदेश मंत्री के बयान को भी हम नकारते हैं। आप इस पूरे मामले को कैसे देखते हैं, कमेंट में जरूर लिखें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। बेल आइकन बटन जरूर प्रेस करें ताकि देश विदेश से जुड़ी हर बड़ी अपडेट आप तक पहुंचती रहे।